Hello plants lover, तो आज हम बात करने वाले हैं Syngonium प्लांट्स के बारे में। इसे Arrowhead plant भी बोलते हैं। ये एक बहुत ही ब्यूटीफुल एंड पॉपुलर प्लांट है। ये एक ऐसा प्लांट है जिसकी कटिंग बहुत ही ईजिली वाटर एंड सॉइल दोनों में ही हम इसे ग्रो करा सकते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब ताकि हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। और चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। ये है हमारा Syngonium का प्लांट। ये बहुत ही ब्यूटीफुल एंड पॉपुलर प्लांट है। इसकी पॉपुलैरिटी की ये वजह है कि ये indoor and outdoor दोनों ही जगह बहुत ही अच्छे से ग्रो हो जाता है। इसकी कटिंग भी बहुत ही ईज़िली ग्रो हो जाती है वाटर एंड सॉइल दोनों में ही। हम इसे indoor and outdoor दोनों ही जगह रख सकते हैं। indoor रखेंगे तो इसकी लीव्स का कलर थोड़ा सा वाइट साइड में हो जाता है एंड इसको आउटडोर रखने पर इसकी जो लीव्स हैं वो डार्क ग्रीन में चेंज हो जाती हैं। ये कलर अपने आप ही चेंज हो जाता है, बस इस पर लाइट और का इफ़ेक्ट पड़ता है। इसकी कई सारी वैरायटीज़ आपको नर्सरी पर मिल जाएंगी। ये मेरे पास नॉर्मल वाली वैरायटी है। इसकी लीव्स पर आपको पिंक शेड देखने को मिलेगा और इसमें से ऐसे बीच में से न्यू न्यू लीव्स आती रहती हैं। इसे ग्रो कराने के लिए ज़्यादा बड़ा पॉट भी नहीं चाहिए होता है। मुश्किल से बस सात से आठ इंच के पॉट में बहुत ही अच्छे से ग्रो हो जाते हैं। इसकी जो रूट है उसको रूट बाउंड अच्छा पसंद है, जिसकी वजह से इसको जल्दी जल्दी रिपोर्टिंग भी नहीं करनी पड़ती है और ये एक पॉट में ही काफ़ी टाइम तक ग्रो होता रहता है। देखिए इसकी लीव्स कितनी ब्यूटीफुल है, इसमें पिंक पिंक शेड आपको देखने को मिलेगा। इसकी केयर बस आपको ज़्यादा नहीं करनी पड़ती है, इसमें बस आपको वाटरिंग का थोड़ा ध्यान देना है। इसमें ओवर वाटरिंग नहीं करनी है। अगर हम ओवर वाटरिंग कर देंगे तो इसकी जो रूट्स हैं वो अंदर से गल जाएंगी और हमारा प्लांट डेड हो जाएगा। तो हमें ओवर वाटरिंग का ध्यान रखना है। हमारी जब सॉइल ऊपर से एक दो इंच की एकदम ड्राई हो चुकी हो तभी हम इसको वाटर दें एंड इसकी लीव्स पर बस मॉइस्चर रखना होता है। आप इसको हल्का हल्का सा सॉवरिंग देते रहें। तो बात करते हैं इसकी सॉइल के बारे में, जो कि पोरस और एकदम वेल ड्रेन होनी चाहिए, जिससे हमारा पानी जो है वो वाटर ड्रेनेज होल से सारा बाहर हो जाए। अगर इस पर पानी स्टोर होगा तो इसकी रूट्स डैमेज हो जाएंगी और हमारा प्लांट डेड हो सकता है। तो हम इसकी लीव्स के बारे में भी बात कर लेते हैं। इसकी लीव्स हमें एकदम क्लीन रखनी चाहिए, जिससे इसकी लीव्स पर शाइनिंग बढ़ती रहती है और इसकी प्लांट्स की एज के हिसाब से इसकी लीव्स का साइज भी बिग होता रहता है।
बट इसकी जो स्मॉल साइज़ वाली वैरायटी है वो एज के हिसाब से लीव्स का साइज़ चेंज नहीं करती है। अगर हम इसे फुल indoor plant कर देंगे तो ये प्लांट की जो कुछ स्टेम्स हैं वो बहुत ज़्यादा लंबी ऐसे स्ट्रेट होती रहेंगी मनी प्लांट्स की तरह, और उसमें लीव्स ऐसे ही नॉर्मल जैसे मनी प्लांट में आती हैं वैसे ही आती रहेंगी। हम ये डिपेंड करता है कि आप प्लांट को कैसे रख रहे हैं। अब प्लांट्स ने आपको इतने सारे ऑप्शंस दिए हैं, वो आप पर डिपेंड करता है आप प्लांट्स को कैसी जगह पर रख रहे हैं। एंड इसकी लीफ पर जो मॉइस्चर है वो हमें बनाए रखना है। उसको बनाए रखने के लिए हम स्प्रे बॉटल में सीविड को ऐसे पानी में घोलकर इस पर स्प्रे कर सकते हैं, जिससे इसकी लीव्स पर जो मॉइस्चर है वो बना रहेगा। तो लीव्स की शाइनिंग एंड जो उसकी जो रेड वाइन्स हैं वो बहुत ही अच्छे से ग्रो करेंगी और हमारे लीव्स एकदम हेल्दी हेल्दी सी रहेंगी। तो हमें इसी प्रकार से Syngonium प्लांट्स की केयर करनी है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना एंड शेयर करना, कमेंट करना ना भूलें। एंड किसी भी प्लांट्स की डिसीज़ के बारे में या उसके बारे में जानने के लिए आप मुझे मेरी इंस्टाग्राम आईडी पर पूछ सकते हैं। ये है मेरी इंस्टाग्राम आईडी, आपको वीडियो में नीचे मिल जाएगी। जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए bye, thank you so much.